हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है हमारे YouTube channel law education GK में। तो आइए दोस्तों, मैं आज आप लोगों को अपने वीडियो के माध्यम से यह बताना चाहता हूं कि यदि किसी व्यक्ति की असावधानी के कारण यानी लापरवाही के कारण अगर किसी दूसरे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो क्या उसके ऊपर एफआईआर दर्ज होगी कि नहीं होगी। मैं आपको आईपीसी के धारा 304 ए के अंतर्गत पूरी जानकारी दूंगा और इसमें क्या दंड का प्रावधान है, मैं इसे पूरी डिटेल वीडियो बना रहा हूं। इसलिए दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल में नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ जुड़ जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मैं आगे बताता हूं कि धारा 304 ए क्या कहती है। जब एक व्यक्ति की असावधानी के कारण कुछ ऐसी घटना घटित हो जाए जिसके चलते किसी दूसरे व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, तब असावधानी का दोषी व्यक्ति दंड का पात्र होता है। अगर किसी एक व्यक्ति की असावधानी के कारण किसी दूसरे व्यक्ति को कष्ट हो, पीड़ित हो, तो वह दंड का पात्र होता है। ज़्यादातर लोग ऐसे मामलों में दुर्घटना कहते हैं, लेकिन नहीं, दुर्घटना और असावधानी में फ़र्क है। तो चलिए हम इस वीडियो के माध्यम से समझते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम इसकी परिभाषा क्या है। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 304 ए की परिभाषा क्या है। किसी व्यक्ति द्वारा उतावलेपन या असावधानी से किया गया कोई भी ऐसा कार्य जिससे किसी अन्य व्यक्ति की मृत्यु हो जाए। जैसे कोई व्यक्ति इतने उतावलेपन से कोई गाड़ी या ट्रक को भी कुछ चलाता है जिससे किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, तब ऐसा उतावलापन या असावधानी करने वाला कार्य व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत दोषी होता है, दंडनीय होता है। जैसे कोई व्यक्ति असावधानी से उतावलेपन से कोई ऐसा कार्य करता है जिससे किसी व्यक्ति की मृत्यु कारित हो जाती है, तो वह धारा तीन सौ चार ए के तहत दोषी होता है। आइए इसमें देखते हैं हम दंड का क्या प्रावधान है। तीन सौ चार ए के तहत क्या दंड का प्रावधान है। इस धारा के अपराध किसी भी तरह से समझौता योग्य नहीं होते हैं, यानी कि इसमें समझौता नहीं होता है। यह अपराध संज्ञेय एवं जमानती होता है कि इसमें जो है आप किसी लापरवाही से अगर किसी की मृत्यु हो गई है, संज्ञेय तो है लेकिन इसमें जमानत हो जाती है। इसकी सुनवाई प्रथम श्रेणी का मजिस्ट्रेट करता है। इसमें सज़ा का क्या प्रावधान है? इसमें दो वर्ष का सारा कारावास या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। आइए हम इसको उदाहरण के माध्यम से समझते हैं एक बात से। रतन सिंह बनाम पंजाब राज्य। इस वाद में ट्रक ड्राइवर के उतावलेपन या असावधानी से ट्रक चलाने के कारण एक घातक दुर्घटना हुई जिससे एक व्यक्ति मारा गया। इस अपराध के लिए आरोपी को 304 क के तहत दो वर्ष के कठोर कारावास से दंडित किया गया। लेकिन वह आरोपी से बचने के लिए पुनः अपराध याचिका लगाई न्यायालय में और कहा कि यह अपराध नहीं हुआ है मुझसे जानबूझकर। लेकिन न्यायालय ने स्पष्ट माना कि आरोपी पर उतावलेपन या असावधानी पूर्वक वाहन चलाने का पूर्णतया साबित हो चुका है। यानी अगर कोई ये नहीं कह सकता कि यह दुर्घटना है, दुर्घटना तो है, लेकिन वह आसा, आपकी असावधानी और लापरवाही के चलते यह घटना घटित हुई है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे जो उसके चैनल के बेल आइकन उसको प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो इसी तरह होती है आईपीसी सब संबंधित मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ। तो तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। अपना।